Hello everyone, welcome to the channel Gyapanacademy. चलिए समझते हैं Psychology का नेक्स्ट टॉपिक जिसका नाम है Emotion यानी कि संवेग। बहुत ही इंटरेस्टिंग ये टॉपिक है। वैसे तो Psychology का हर टॉपिक इंटरेस्टिंग होता है, उसके साथ साथ ये टॉपिक इंपॉर्टेंट भी है। इंपॉर्टेंट क्यों? क्योंकि इस टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन ना BA Psychology ऑनर्स एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो ज़रा ध्यान से समझिएगा, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग है। चलिए, संवेग किसे कहते हैं? संवेग जो है ना, वो संवेग यानी कि Emotion शब्द का जन्म एक लैटिन शब्द से हुआ है, लैटिन शब्द से, जिसका नाम है Emovere. क्या नाम है? Emovere. Emovere का मतलब होता है हिला देना, क्रियाशील करना या उत्तेजित होना। मतलब अब जरा इसको हम लोग समझे ध्यान से तो संवेग यानी कि Emotion आंतरिक भाव का बाह्य प्रदर्शन है। यानी कि आप अपने अंदर जो भी भाव फील करते हैं, जो भी अनुभव करते हैं, जो भी महसूस करते हैं, जो भी आपको अनुभूति होती है, उसका बाह्य प्रदर्शन कर दीजिए, यानी कि बाहर से दिखा दीजिए, वही होता है Emotion. यानी कि आप अंदर से खुश हैं, या तो आप चेहरे से दिखाइए या अपने व्यवहार से दिखाइए, वही होता है Emotion. मान लीजिए आप अंदर से खुश हैं, आप फर्स्ट डिवीज़न आ गए एग्जाम में, तो आप खुशी महसूस कर रहे हैं, खुशी की अनुभूति हो रही है, खुशी का आपको अनुभव हो रहा है, ठीक है। तो ये खुशी जिसको आप फील कर पा रहे हैं, ये Emotion है। तो खुशी क्या हो गया? एक Emotion. और इस Emotion खुशी वाले संवेग की वजह से आपके चेहरे पर एक अलग सी एक्साइटमेंट आई और वो एक्साइटमेंट का नाम है स्माइलिंग। यानी कि आपके चेहरे पर एक उत्तेजना आई जिसका नाम है स्माइलिंग। यानी कि संवेग से क्या होता है? उत्तेजना होता है, जिससे आपके चेहरे से या आपके व्यवहार से दिख जाता है। यानी कि यहाँ पर खुशी जो है ना, वो आंतरिक अनुभव है। खुशी क्या है? आंतरिक भाव है जिसको आप फील कर रहे हैं और उसका चेहरे से आप प्रदर्शन कर दे रहे हैं, बाह्य प्रदर्शन कर दे रहे हैं, दिखा दे रहे हैं। अब ज़रूरी नहीं है कि आप चेहरे से ही दिखाएंगे, व्यवहार से भी दिखा सकते हैं। और ऐसे लोग होते हैं जो अब व्यवहार से भी दिखाते हैं। कुछ लोग होते हैं जो खुशी, मान लीजिए उनका फर्स्ट डिवीज़न आ गया तो चेहरे पर स्माइलिंग के साथ साथ वो एक्टिव भी हो जाते हैं, पूरा कूदने लगते हैं खुशी के साथ और गले भी मिलने लगते हैं। तो ये उनमें ज़्यादा Emotion होने लगता है, इसीलिए, ठीक है। तो ये खुशी क्या हो गया? एक Emotion हो, हो गया। उसी तरह दुख भी क्या है? Emotion है। मान लीजिए फेल आ गया कोई लड़का, तो वहाँ पर उसको दुख होगा, महसूस होगा। क्यों? क्योंकि वो फील कर पा रहा है और वो दुख क्या है? एक Emotion है, ठीक है। तो दुख के वजह से उसके चेहरे पर एक अलग सी एक्साइटमेंट आएगी और उस एक्साइटमेंट का स्माइल नाम नहीं होगा, उस एक्साइटमेंट का नाम होगा सैड। यानी कि उसके चेहरे पर सैडनेस आ जाएगा, उदासी छा जाएगा, क्योंकि वो फेल हो गया है।
तो सुख हो, दुख हो, या डर हो, या फिर क्रोध हो, गुस्सा हो, या फिर आ, क्या हो, घृणा हो, ये सारी चीज़ें क्या है, एक Emotion है जिसमें आप कोई ना कोई एक्टिविटी करते हैं, कोई ना कोई आप एक्साइटमेंट करते हैं, आपके चेहरे पर चाहे वो एक्साइटमेंट दिखाए या अपने व्यवहार से दिखाए, सिंपल सा बात है, ठीक है। अब बात आती है अलग अलग जो है ना व्यक्तियों में, अलग अलग इंसान में अलग अलग Emotion पाया जाता है। जैसे कि मान लीजिए आपके सामने एक छोटा सा बच्चा रो रहा है, पीट पीट कर रो रहा है, तो आपको दया आएगी उस बच्चे को देखकर कि बेचारा रो रहा है, चलो उसको मना दे। इसका मतलब क्या हुआ, यहाँ पर तीन स्टेप में आप Emotion को फील कर पा रहे हैं। पहला, सिचुएशन क्रिएट हो रहा है, आप सिचुएशन को देख रहे हैं, ये हो गया फर्स्ट स्टेप। और उस सिचुएशन को देखने के बाद आपके अंदर फीलिंग आ रही है किसकी, दया की। आपको उस बच्चे पर दया आ रहा है, यानी कि आपको Emotion आ रहा है। दया क्या है, एक Emotion, क्योंकि आप फील कर पा रहे हैं। तो ये हो गया सेकेंड स्टेप। और इस Emotion के वजह से, दया के वजह से आपके अंदर एक्टिविटी आई कि आप उस बच्चे को जाकर मनाएं, तो ये हो गया थर्ड स्टेप। यानी कि तीन स्टेप में आप संवेग को फील कर पाते हैं और एक्टिविटी कर पाते हैं, ठीक है। अब ज़रूरी नहीं है कि आप दया फील कर रहे हैं तो सभी लोग दया फील करेंगे, हर इंसान में अलग अलग Emotion होता है ना। आप उस, आपको उस बच्चे को देखकर, रोते हुए बच्चे को देखकर क्या आ गया, दया आ गया। वहीं पर दूसरा इंसान अगर होगा तो उसको गुस्सा आएगा, डांट कर भगा देगा, ए भागो यहाँ से। तो क्या होगा यहाँ पर, उस इंसान में क्रोध है, गुस्सा है, तो वो अलग Emotion है। आप में दया आ गई, आपका अलग Emotion है। हर इंसान में अलग अलग Emotion होता है। कोई अपनी माँ को रोते हुए देखकर भावुक हो जाता है तो वो एक Emotion है, और किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ता है अपनी माँ को रोते हुए देखकर, तो ये भी एक Emotion है, उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ा, ठीक है। या फिर आपके मम्मी पापा आपकी गलतियों पर डांटते हैं, मारते हैं, तो कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो अपनी मम्मी पापा के जो मार हैं उसको एक्सेप्ट करते हैं, अपनी गलतियों को एक्सेप्ट करते हैं, उनके अपनी गलतियों का एहसास होता है और वो अपने आप में सुधार लाते हैं, ये भी एक Emotion है, उनको एहसास हो जाता है। लेकिन कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो एहसास नहीं होता है, वो सिर्फ इसलिए रोने लगते हैं कि उस, उनके मम्मी पापा उनको पीटें, इस बात को लेकर रोने लगते हैं, लेकिन वो ध्यान नहीं देते कि गलती किस में है, ठीक है। तो ये अलग अलग इंसान में अलग अलग Emotion पाया जाता है, ठीक। अब ज़रा देखिए यहाँ पर परिभाषा को मैं लिख दी हूँ। संवेग एक भावात्मक अनुभूति है, यानी कि भाव की अनुभूति है, चाहे वो दुख हो, सुख हो, घृणा हो, गुस्सा हो, कुछ भी अनुभूति है जो व्यक्ति की मानसिक और शारीरिक उत्तेजनापूर्ण अवस्था के साथ जुड़ी होती है, जिसका प्रदर्शन बाहरी व्यवहार द्वारा होता है। इसमें मानसिक और शारीरिक दोनों उत्तेजनापूर्ण व्यवहार करता है, यानी कि आप चेहरे के एक्सप्रेशन से व्यवहार कीजिए उत्तेजित होकर, या आप अपने शारीरिक व्यवहार कीजिए, दौड़िए, कूदिए, सर पटकिए अगर गुस्सा आ रहा है तो, मतलब आप मानसिक और शारीरिक दोनों तरह से व्यवहार कीजिए और उसका प्रदर्शन बाहरी व्यवहार द्वारा पता चल जाता है। तो इसे क्या कहते हैं, Emotion. और यहाँ पर शॉर्टकट में मैं लिख दी हूँ, संवेग आंतरिक भाव का बाह्य प्रदर्शन है, ठीक।
अब ज़रा सुनिए, जब कोई इंसान Emotion की सिचुएशन में होता है, यानी कि Emotion की अवस्था में, संवेग की अवस्था में इंसान जो होता है ना, उसके शरीर के अंदर जो ग्लैंड होती है वो सक्रिय हो जाती है, ठीक है, और उसमें से हार्मोन निकलने लगता है, जिसकी वजह से वो किसी भी काम को करने के लिए एक्साइटेड होता है और उसके अंदर एक्टिविटी आती है, क्रियाशीलता आती है, ठीक है। मान लीजिए कोई इंसान गया अपने दोस्त के घर, उसका दोस्त कोई बड़ा आदमी है, प्रोफेसर है या फिर कोई डायरेक्टर है, तो ठीक है, तो वहाँ वो अपने दोस्त के घर गया और उसके दोस्त उसके दोस्त ने उसको बहुत ज़्यादा बेइज्जत किया, तो उसके उसको बहुत ही ज़्यादा शर्म महसूस हुआ, उसके साथ साथ उसको गुस्सा भी आई कि उसने मुझे मुझे बेइज्जत किया, और उस गुस्से की वजह से उस इंसान ने ठान लिया कि मैं इससे भी बड़ा प्रोफेसर बनकर दिखाऊंगा, इससे भी बड़ा डायरेक्टर बनकर दिखाऊंगा। यानी कि उसको Emotion, उसका Emotion क्या था, संवेग क्या था, गुस्सा, और उस गुस्से की वजह से उसके अंदर एक्टिविटी आई क्या चीज़ बनने की, उससे बड़ा प्रोफेसर बनने की, और उसी के वजह से उससे बड़ा वो प्रोफेशन बन प्रोफेसर बनकर दिखा दिया, डायरेक्टर बनकर दिखा दिया। इसका मतलब उस संवेग की वजह से, गुस्से की वजह से उसके अंदर एक्टिविटी आई, एक्साइटमेंट आया कि हाँ मैं कुछ कर कर दिखाऊंगा। तो Emotion की वजह से शरीर के अंदर हार्मोन सक्रिय हो जाते हैं, जिसकी वजह से आपके अंदर एक्टिविटी आती है। तभी तो किसी इंसान को धोखा मिलता है ना, वही कुछ कर पाता है। जिस इंसान को धोखा नहीं मिलता वो तो जिस तरह रोज़ का डेली लाइफ है उस तरह करता ही रहता है, लेकिन जिस इंसान को धोखा मिलता है वही सक्सेस होता है, ठीक है, क्योंकि उसके अंदर जुनून आ जाता है किसी काम को करने की, किसी भी हाल में कर कर दिखा देना है, ठीक है। तो यहाँ पर हो गया। अब ज़रा समझते हैं संवेग की विशेषता, यानी कि features of emotion. पहली विशेषता है कि संवेग मनोवैज्ञानिक कारणों से उत्पत्ति होता है, यानी कि संवेग का उत्पन्न उत्पत्ति किससे होती है, मनोवैज्ञानिक कारणों से। जबकि संवेग शब्द का जो है ना उत्पत्ति होता है एक लैटिन शब्द Emovere से, लेकिन संवेग Emotion का जन्म मनोवैज्ञानिक कारण से होता है। जैसे कि मनोवैज्ञानिक कारण मतलब क्या, संवेग का जन्म सोच से होता है। जब तक इंसान सोचेगा नहीं तब तक वो फील नहीं कर पाएगा, अनुभव नहीं कर पाएगा, और जब तक अनुभव नहीं करेगा उसे संवेग का एहसास ही नहीं होगा। मान लीजिए आप उन इंसान को देखे हैं जो बहुत ज़्यादा चुप रहते हैं, ना बोलते हैं, ना हंसते हैं, ना किसी से बात करते हैं। क्यों होता है ऐसे? क्योंकि उनमें सोचने समझने की क्षमता कम होती है, और जब सोचने समझने की क्षमता कम रहेगी तो वो किसी बात को समझ नहीं पाएंगे, फील नहीं कर पाएंगे, और जब फील नहीं कर पाएंगे उनको समझ में नहीं आएगा, और इसी वजह से उनको संवेग की संवेग नहीं समझ में आएगा, संवेग की अनुभूति नहीं होगी। मान लीजिए कोई इंसान चुटकुला सुनाया बहुत ही मज़ेदार और सभी लोग हंसे, उसमें से एक इंसान नहीं आया, नहीं हंसा, क्योंकि उसको समझ में नहीं आएगा। यानी कि जब आप समझेंगे, सोचेंगे, तभी आप फील करेंगे, और जब फील करेंगे तभी आप संवेग को महसूस कर पाएंगे। तो यहाँ पर ज़रूरी है कि संवेग की विशेषता पहली क्या है, मनोवैज्ञानिक कारणों से होता है, ठीक है। दूसरा है वैयक्तिकता।
यानी कि इंडिविजुअल डिफरेंस। संवेग की ना इंडिविजुअल हर इंसान में डिफरेंसेस पाई जाती है, वो तो मैं बता ही चुकी हूँ। हर इंसान में अलग अलग Emotion पाया जाता है। कोई शेर को देखकर बेहोश हो सकता है, कोई चिल्ला सकता है, कोई भाग सकता है, ठीक है। हर इंसान के अलग अलग Emotion पाया जाता है। अब किसी में ज़्यादा Emotion पाया जाता है तो वो ज़्यादा एक्टिव रहता है, वो ज़्यादा किसी चीज़ को आ, सोच पाता है, और जिसमें Emotion कम रहता है वो उतना नहीं बात करता है, उतना नहीं हंसता है, उतना नहीं बोलता है, ठीक है। तो यहाँ पर बात आती है इंडिविजुअल, ये सेकंड हो गया विशेषता। तीसरी विशेषता है Emotion की सार्वभौमिकता। सार्वभौमिकता का मतलब होता है कि सभी इंसानों में Emotion पाया जाता है। मतलब हम लोग हिंदुस्तान के हैं तो इसका मतलब सिर्फ हिंदुस्तान के लोगों में Emotion पाया जाएगा, संवेग पाया जाएगा? बिल्कुल नहीं। ये सभी देश में पाया, इस दुनिया में जितने भी देश हैं, इस दुनिया में जितने भी लोग हैं, उन सभी में Emotion पाया जाएगा। आप न्यूजीलैंड चले जाइए, पाकिस्तान चले जाइए, न्यू जापान, भूटान, जहाँ भी चले जाइए, हर इंसान के अंदर Emotion पाया जाता है। वो खुश होते हैं, दुख होते हैं, रोते हैं, गुस्सा होते हैं, यानी कि हर इंसान, दुनिया में जितने भी इंसान हैं उनमें Emotion पाया जाता है। इसीलिए संवेग की तीसरी विशेषता क्या है? सार्वभौमिकता। अब संवेग की अगली फीचर्स है वो है स्थानांतरण, यानी कि ट्रांसफॉर्मेशन। संवेग का स्थानांतरण भी होता है। कैसे? मान लीजिए मैं किसी और से गुस्सा हूँ, बहुत तेज़ गुस्सा हूँ, और उसी बीच कोई दूसरा इंसान आकर हमसे बात करना चाहे तो मैं उसको भी डांट कर भगा दूंगी, चलो भागो, तुमसे बात नहीं करना है। मतलब मैं किसी और बात को लेकर गुस्सा थी, मेरा Emotion, मेरा जो गुस्सा था वो किसी और बात को लेकर था, लेकिन मैंने अपना गुस्सा किसी और पर उतार दिया, किसी दूसरे का गुस्सा किसी तीसरे पर उतार दिया, यानी कि मेरे गुस्से का क्या हो रहा है, ट्रांसफ़र हो रहा है। यानी कि गुस्से का, Emotion का क्या होता है, ट्रांसफॉर्मेशन होता है। अब ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ गुस्सा का ही ट्रांसफॉर्मेशन होगा, आ, क्या हो जा, दुख का भी ट्रांसफॉर्मेशन होता है। आप अपना दुख किसी और से बांटिए, उसको भी दया आएगी, मतलब ट्रांसफॉर्मेशन होता है, ठीक है। आपकी मम्मी पापा गुस्सा रहते हैं बहुत तेज़, आप जाकर उनसे बात करेंगे तो आपको डांट कर भगा देते हैं, यानी कि दूसरे का गुस्सा तीसरे पर उतार दिया जाता है। यही होता है, यानी कि संवेग का ट्रांसफॉर्मेशन भी होता है। और संवेग की जो अगली विशेषता है वो है शारीरिक परिवर्तन, यानी कि संवेग की अवस्था में शारीरिक परिवर्तन भी होता है। और शारीरिक परिवर्तन दो तरीके से होता है, एक होता है आंतरिक शारीरिक परिवर्तन और दूसरा होता है बाह्य शारीरिक परिवर्तन। आंतरिक शारीरिक परिवर्तन में शरीर के अंदर परिवर्तन होता है, या तो आपकी हार्ट बीट में चेंजेस आ जाएगी, या तो बढ़ जाएगा या तो घट जाएगा, चाहे वो गुस्सा में हो या फिर डर में हो या फिर खुशी में हो, उसमें क्या हो जाएगा, हार्ट बीट चेंज हो जाएगी, या तो बढ़ जाएगा या घट जाएगा, या ब्लड प्रेशर तेज़ हो जाएगा या कम हो जाएगा। अक्सर देखते हैं लोग, बूढ़े लोग जो होते हैं उनको ज़्यादा टेंशन नहीं दिया जाता है, क्योंकि वो ज़्यादा सोचते हैं और सोचने की वजह से उनका ब्लड प्रेशर तेज़ हो जाता है और हार्ट बीट बढ़ जाता है, जिससे कि वजह से उनको हार्ट अटैक आ जाता है। तो बूढ़े लोगों को ज़्यादा टेंशन नहीं दीजिएगा, ठीक है। और एक और आंतरिक परिवर्तन होता है, आंतरिक शारीरिक परिवर्तन, कि डाइजेस्टिव जूस में भी चेंजेज आ जाता है। यानी कि जब आप किसी चीज़ को सोचते रहते हैं ना, तो आपका दिमाग उस चीज़ को सोचने में लगा रहता है और इधर डाइजेस्टिव चीज़ पर आपका जो डाइजेस्टिव सिस्टम होता है उस पर आपका ब्रेन का कंट्रोल ही नहीं रह पाता है, जिसकी वजह से जो डाइजेस्टिव जूस होता है उसमें परिवर्तन हो जाता है, या तो बढ़ जाता है या तो घट जाता है, जिसकी वजह से आपके पेट में गैस बनता है। इसका मतलब आप टेंशन लेते हैं या फिर एक ही बात को हमेशा सोचते रहते हैं ना, उसके वजह से आपके पेट में गैस बनता है। ये एक साइकोलॉजिकल फैक्ट है और ये प्रैक्टिकली कर कर देखा गया है। और कुछ लोग बोलते हैं ना कि खाया पिया शरीर में नहीं लग रहा है, यही कारण है। वो टेंशन लेकर और एक ही बात को बार बार सोचकर हमेशा सोचते ही रह रहा है और खा रहा है, टेंशन लेकर खा रहा है, तो उसी वजह से उस जो भी कुछ खा रहा है उसके शरीर में नहीं लग रहा है, क्योंकि उसका माइंड टेंशन में है। आप खुशी से खाएंगे तो आप का जो खाना जो खा रहे हैं वो शरीर में लगेगा, क्योंकि आपका माइंड आपके शरीर, पूरे शरीर को कंट्रोल करेगा। आप किसी चीज़ का टेंशन नहीं लेंगे तो ठीक है। आगे है बाह्य शारीरिक परिवर्तन, यानी कि बाह्य शारीरिक परिवर्तन में आ, क्या होता है, बाहर परिवर्तन होता है, या तो चेहरे पे परिवर्तन होगा या आवाज़ में परिवर्तन होगा या आपकी शारीरिक स्थिति में परिवर्तन हो, हो जाएगा। यानी कि चेहरे पर कैसे परिवर्तन होगा, जब आप गुस्सा होंगे तो चेहरा लाल हो जाएगा, ये चेहरे पर परिवर्तन हुआ। या फिर डर जाएंगे, डरे रहेंगे तो आपका चेहरा डरा हुआ दिखेगा। और आवाज़ में भी परिवर्तन होता है, जैसे कि गुस्सा होते हैं तो पूरा आपका आवाज़ मजबूत हो जाता है, तुम ऐसा क्यों कर रहे हो, ये वो डांटने लगते हैं। और जब आपको किसी से काम रहता है तो बहुत प्यार से बात करते हैं लोग, यानी कि आवाज़ में भी परिवर्तन होता है संवेग की स्थिति में। और उसके साथ साथ शारीरिक स्थिति में यानी कि उठने बैठने की में, में भी परिवर्तन हो जाता है। अब जब किसी चीज़ को सोचते रहते हैं कि कोई काम कैसे किया जाए, ये कैसे होगा, तो उसमें आप एक जगह नहीं बैठते रहते हैं, टहलते रहते हैं, घूमते रहते हैं और सोचते रहते हैं। आपका जो शारीरिक संतुलन है वो बैलेंस नहीं रहता है, आप सोचते रहते हैं तो ठीक है। तो बाह्य शारीरिक परिवर्तन हो गया। अब है संवेग की अगली विशेषता, विचार शक्ति का लोप। यानी कि संवेग की अवस्था में विचार शक्ति का लोप होता है। जैसे कि मान लीजिए आप बहुत ज़्यादा गुस्सा होते हैं ना, तो उस वक्त आपके सोचने समझने की क्षमता खत्म हो जाती है, लुप्त हो जाती है, आप नर्वस हो जाते हैं कि हम क्या करें, आपको समझ में नहीं आता कि गुस्सा में है तो क्या करें। मान लीजिए आप गुस्सा में रहते हैं, आप अपनी माँ को माँ नहीं समझते हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो अपनी माँ को माँ नहीं समझते हैं, अपनी भाई को भाई नहीं समझते हैं, बहन को बहन नहीं समझते, यहाँ तक कि वो गुस्से की वजह से किसी का मर्डर भी कर देते हैं। गुस्से की वजह से कोई अपने आप को सुसाइड करने के लिए रेडी हो जाता है, ठीक है। तो गुस्सा देखिए कितना ख़तरनाक चीज़ होता है कि गुस्से की वजह से आप किसी सोचने समझने की क्षमता ख़त्म हो जाती है। तो एक मेरे तरफ से सावधानी ये है कि अगर आपको गुस्सा आए ना, तो आप एक गिलास ठंडा ताज़ा पानी पीजिए, ताकि और उसके बाद आप पाँच से दस मिनट के बाद आप उस चीज़ को सोचिए कि मैं जो करने वाला था वो क्या सही था या गलत था।
ठीक है, तब आपको समझ में आएगा कि गुस्सा कितना खतरनाक चीज़ होता है। गुस्से में इंसान कुछ भी कर बैठता है। ठीक है, अगला है अस्थिर एवं परिवर्तनशील, यानी कि जो गुस्सा होता है ना वो अस्थिर होता है। मतलब मान लीजिए किसी बात को लेकर मैं अभी हंस रही हूँ तो क्या मैं तीन सौ पैंसठ दिन एक साल तक हंसती रहूँगी? नहीं ना, यानी कि ये स्थिर नहीं रहता है, संवेग स्थिर नहीं रहता है, परिवर्तित होते रहता है। अब परिवर्तित कैसे होगा? मान लीजिए अभी चीज़ किसी चीज़ को लेकर मैं हंस रही हूँ और अभी कोई बुरी खबर आ गई फ़ोन पर, किसी का एक्सीडेंट हो गया या फिर किसी का मर्डर हो गया, ठीक है, तो यहीं पर मेरा जो खुशी था वो गम में चेंज हो जाएगा, परिवर्तित हो जाएगा। यानी कि संवेग अस्थिर होता है, यानी कि रुका नहीं रहता है, चेंज होता रहता है और परिवर्तित भी होता रहता है। ठीक है, तो यहाँ तक समझ में आएगा, संवेग समझ में आ गया। संवेग की परिभाषा मैं लिख दी हूँ और अलग-अलग वैज्ञानिक संवेग की अलग-अलग परिभाषा देकर गए हैं, वो आप लोग बुक में देख लीजिएगा। ठीक है, और ये हो गई संवेग की विशेषता। ठीक है, तो यहाँ तक आप स्क्रीनशॉट लीजिए फटाफट। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर समझ में आया है मैं जो भी पढ़ाई हूँ तो कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा। ठीक है, तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।